हम फंड रेजिंग क्यों कर रहे हैं? भगवान कल्कि और मैं, हम मिलके फंड रेजिंग कर रहे हैं। गो फंड मी पर तीन अलग अलग कैंपेन चल रहा है। क्यों कर रहे हैं? पैसा क्यों उठा रहे हैं? पैसा क्यों मांग रहे हैं लोगों से? तो काम करना है इसलिए। एक संगठन बनानी है, विश्वव्यापी एक कल्कि सेना का के संगठन रहेगी, तो उसके लिए फंड रेजिंग कर रहे हैं। भगवान कल्कि राजा हुए और मैं उन्हीं के द्वारा स्थापित एक सेनापति, प्रधान सेनापति नहीं कि एक सेनापति, यानी कि वो चाहे तो उनकी इच्छा, जितने चाहे उतने सेनापति नियुक्त कर सकते हैं। तो कल्कि सेना का मैं एक सेनापति। तो मेरी उन पर पहली बार नज़र पड़ी। मुझे मालूम हो चुका था मैं कौन हूँ। उसके कुछ सालों बाद मैं एक पिकनिक में पहुँचा था। क्वींस में है कोरोना पार्क, एक बहुत बड़े साइज का भूगोल है उस पार्क में। तो वहाँ मधेशी एसोसिएशन इन अमेरिका का पिकनिक था, तो मैं वहाँ पहुँचा था। तो पहली बार मेरी नज़र पड़ी उन पर। उनकी भी बारी आई, माइक पकड़ के बोलने लगे। तो मेरे को लगा इतना शानदार एंटरप्रेन्योर और मेरे को आज तक मालूम नहीं, मैं बहुत आउट ऑफ टच हूँ जैसा लगा। उसके बाद एक, एक मधेशी उस समय के मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री थे, अभी भी है नेता, एक्टिव नेता हैं। सन 2007 में जो पहला मधेशी क्रांति हुआ, उसके, उससे उभरे नेता उपेंद्र यादव जी, तो वो स्वास्थ्य मंत्री बन के आए हुए थे। तो अमेरिका के जो दो बड़े-बड़े मधेशी संगठन हैं, तो एक दोनों के जगह कार्यक्रम था। तो एक मधेशी संगठन बड़े वाले, नए लेकिन बड़े वाले मधेशी संगठन के चेयरपर्सन के घर पर कार्यक्रम था।
उसके बाद जो पहला और पुराना और साइज में नंबर दो का संगठन, उसके अध्यक्ष के घर तक जाना था। तो जय जी अपने गाड़ी में बिठा के ले गए, मैं भी था उस गाड़ी में, दोनों जगह कार्यक्रम हुआ। तो दो साल पहले उन्होंने कल्किज्म कह के मेरे से फ़ोन पर बात भी की। मैं पूरी तरह बात समझ नहीं सका, लेकिन उन्होंने कहा कोई अर्थशास्त्री आप जानते हो तो मेरे परिचय करवाओ, तो मैंने एक से परिचय करवा दिया कि ठीक है, आप इस पर कुछ काम करना चाहते हैं तो करिए। तो इस साल मैंने एक वीडियो बनाया कि मैं ब्रह्मा का मानव अवतार, और अपने सर्कल में मैंने वो वीडियो शेयर किया, जय जी से भी शेयर किया, तो उन्होंने तुरंत मुझे जवाब दिया, और मैं विष्णु का अवतार। तो मेरे को लगा ये बात पर बात कर रहे हैं कि आप ब्रह्मा के अवतार, तो मैं भी विष्णु अवतार। तो मैंने जवाब दिया कि देखिए, अगर आपने जो ये बात कहा है, अगर बात सही नहीं है तो ये तो बड़ा महापाप हुआ। अंग्रेजी में कहते हैं ब्लास्फेमी। उन्होंने तुरंत मुझे फ़ोन किया और उस वक्त तक मेरे अपने blog Jesus is back dot X Y Z उस ब्लॉग पर मैंने जो लिस्ट किए हैं कि मैंने ये प्रोफेसी, इन इन प्रोफेसी को मैंने फुलफिल किया है, उसके आधार पर मेरी परिचय स्थापित होती है। तो मैंने दुनिया को पब्लिकली जितने प्रोफेसीज कहे हैं कि मैंने फुलफिल किए हैं, उससे ज़्यादा प्रोफेसीज उन्होंने मुझे कह दिया। और उससे महत्वपूर्ण बात, वो जो काम आगे जो काम करना है, इतना स्पष्ट ढंग से कह दिया उन्होंने मुझे। तो एक ही फ़ोन कन्वर्सेशन में मैं विश्वस्त हो गया कि नहीं, वो जो कह रहे हैं वो सही है, वो वो कल्कि अवतार हैं। तो मैं दुनिया को कहता हूँ, किसी भी को कहता हूँ, बार बार कहता हूँ, उनकी बात है कि मैं किसी को नहीं कहूँगा, मैं यहाँ काम करने आया हूँ, वो काम करूँगा और मेरे काम के आधार पर परिचय स्वतः स्थापित हो जाएगी। तो उनका वो है, वो राजा हैं। राजा लोग लोगों को कहते नहीं फिरते हैं कि मैं राजा हूँ, लोग खुद जो जानते हैं वो खुद मानते हैं।
हम दोनों मधेसी हैं। जीसस था नजारत से, तो इजराइल के भीतर में वो मधेसी ही थे। जब उन, उन पर धर पकड़ वाली बात हुई, उनको वो पकड़े गए, लोग उनको नाम से भी नहीं बुलाते थे, नेजरीन कहते थे, यानी कि मधेश, मतलब उन, उनके फर्स्ट नेम से भी नहीं बुलाते थे। कौन पकड़ा गया तो वो नजारत का था, था ना, वो वो पकड़ा गया, यानी कि उनका जो परिचय उनका जन्म स्थान से आता था। तो वो बहुत इजराइल का वो पिछड़ा जगह था। जिस तरह जैसे कि नेपाल ही देखिए, तो दिल्ली में जो सरकार चलाते हैं उनको लगता है छोटा मोटा देश है पास में क्या है। और नेपाल के भीतर जो मधेसी हैं वो पिछड़ी हुई समुदाय है, तब ना कई बार क्रांति करनी पड़ी है, फिर भी नहीं अधिकार मिला है, समानता का अधिकार फिर भी नहीं मिला है। रेमिटेंस पर चल रही देश, काम करने वाले उम्र के तीन में से एक लोग विदेश रहते हैं नेपाल के, लेकिन वैसे देश में मधेसी को नागरिकता नहीं देते हैं, समस्या करते हैं। अभी भी हुआ है, नेपाल के संसद ने, किसी भी संसदीय लोकतंत्र में क्या होता है, संसद बिल पास की तो, तो राष्ट्रपति के पास गया तो ऑटोमेटिक राष्ट्रपति पास कर देते हैं, उस पर साइन कर देते हैं। वो संसद ने कहा दिया है भाई, तो क्या, लेकिन किस कभी अधिकार होता है राष्ट्रपति का कि वो फिर फिर से एक बार विचार करिए कहकर संसद को वापस कर सकते हैं। अधिकांश समय वो अधिकार प्रयोग नहीं करते, लेकिन अधिकार होता है तो ठीक है, आपने अधिकार प्रयोग किया, फिर तक कर दिया। लेकिन दूसरी बार जब संसद फिर से भेज दे तो ऑटोमेटिक वो सही करना होता है। अभी अभी सिटीजनशिप बिल, एक नागरिकता नागरिकता बिल नेपाल के राष्ट्रपति ने दूसरी बार भी मना कर दिया, मतलब संसदीय लोकतंत्र में वो होता ही नहीं, तो उतना वो स्थिति है नेपाल में मधेशियों का। तो मैं भी जीसस कम बैक, मैं और कल्कि अवतार भगवान कल्कि दोनों हम मधेसी हैं। तो जिस तरह जीसस नजारत से थे वैसी बात हो गई। भगवान कृष्ण भी तो क्या थे, हैं? ग्वार, ग्वाला, यादव। एक यादव जी से मेरी बात हुई कुछ हफ्ता पहले, तो हमें क्या कहते हैं, तो ग्वार बूते थोड़े व्यापार हो बोलो। उनका एक दुकान है, तो मैंने उनके उसके बारे में पूछा, तो वही कर रहा है, मैं नहीं कर रहा, वो कर रहा है कि ग्वार बूते थोड़े व्यापार हो बोलो। तो आज पाँच हजार साल बाद वो हालत है, तो पाँच हजार साल पहले क्या हालत है, तो वो बात है।
गो फंड मी पर फंड रेजिंग करिए, ये आइडिया जया जी का है। और उन्होंने कहा अमेरिका में जो हिंदू मंदिर है उनको फ़ोन करिए, जितने हैं सबको। तो मैंने लिस्ट बनाया, ईमेल किया, कुछ को फ़ोन किया। फिर मैंने सोचा पहले न्यूयॉर्क न्यू जर्सी से शुरू करते हैं, क्योंकि मैं न्यूयॉर्क में हूँ राज्य में, तो इस इलाके से शुरू करते हैं। तो फ़ोन करते गए करते गया, अधिकांश लोग वो रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं, ईमेल का तो रिस्पॉन्ड ही नहीं करते हैं, टेक्स्ट मैसेज का रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं। तो मैंने फ़ोन पर बात करने का प्रयास किया, तो अधिकांश लोग का है कि एक, मैं आपकी बात को समझ नहीं रहा, दो, मैं आपकी बात को मान नहीं रहा। आप जाइए ट्विटर पर जाइए, यूट्यूब पर जाइए, कहीं सोशल मीडिया पर जाइए, आपको ढेर मिल जाएंगे कह रहे हैं कि मैं कल्कि अवतार हूँ, मेरी पूजा करो। वो सबके सब पाप कर रहे हैं, महापाप कर रहे हैं, नहीं करना चाहिए। जो ईश्वर ना हो उसको नहीं कहना चाहिए कि मैं ईश्वर हूँ, तो कर रहे हैं, कलयुग में होता है। लेकिन एक महाशय ने मुझे कहा, जब मैंने परिचय दिया कि मैं देखिए मैं ब्रह्मा का मानव अवतार हूँ, 2000 साल पहले मैं जीसस था, आज मैं हूँ। तो उन्होंने कहा तब तो आप ईश्वर हुए, हम आपके दर्शन करना चाहते हैं। तो, तो मैंने कहा देखिए दर्शन आप भगवान कल्कि का करिए, उनका उनका पूजा करिए, मेरे से तो दोस्ती करिए, हाथ मिलाइए, गले मिलिए, बी my friend. उन्होंने फ़ोन ही रख दिया। उनको अजीब लगा, अगर आप ईश्वर हैं तो ईश्वर की तो दर्शन किया जाता है, नहीं ईश्वर की तो पूजा की, की जाती है। तो ये जनाब कर रहे हैं हमसे दोस्ती करिए, हमसे हाथ मिलाइए। उन्होंने फ़ोन ही रख दिया। बाइबल में मेरे बारे में कहा गया है मेरे को कि I am the priest from everlasting to everlasting. तो मेरा वो रोल है, मैं खुद भगवान कल्कि का पुजारी, मैं वो राजा कल्कि सेना के वो राजा, मैं कल्कि सेना का उनके द्वारा स्थापित एक सेनापति। और वो मुझे एड्रेस करते हैं, दाजू कहते हैं। तो दाजू नेपाली शब्द है, जैसे भगवान कृष्ण बलराम को कहते थे ताऊ, यानी कि बड़े भैया। तो उम्र से मैं ज्येष्ठ हूँ, तो नेपाली नेपाली शब्द है दाजू, ताऊ जैसा हुआ, बड़े भैया जैसा हुआ। तो उम्र के हिसाब से और हम दोनों मधेसी हैं, छोटा सा सर्कल है। तो कुछ हफ्ते पहले उन्होंने मुझे एड्रेस किया था, दाजू। तो अभी का वो है कि मैं उम्र में उनसे ज्येष्ठ हूँ। तो फंडरेजिंग क्यों कर रहे हैं हम लोग? फंडरेजिंग इसलिए कर रहे हैं कि कल्कि सेना स्थापना करनी है, काम करना है। फंडरेजिंग करेंगे, एक नॉन प्रॉफिट संगठन दर्ता करेंगे। आ, मेरा एक अर्ली स्टेज टेक स्टार्टअप है, उसका फंडरेजिंग करना है, तो वो तो साइड की वाली बात हुई। उनकी भी मोबाइल फ़ोन स्टोर्स हैं। जय जी he owns a bunch of mobile phone stores. तो मैंने उनको कई बार कहा है कि मेरा लक्ष्य है मैं फंडरेजिंग करूँ ताकि आपका जो बिजनेस है उसको एक मैनेजमेंट टीम बना के उसको हैंडओवर कर दीजिए और फुल टाइम इसमें आइए। वो जो फंडरेजिंग होने के बाद वो नॉन प्रॉफिट जो संस्था रहेगी वो शुड बी एबल टू आपको फुल टाइम इस पर जो प्रोजेक्ट है 21 साल में विश्वव्यापी कल्कि राज्य का स्थापना, तो उसका पहला काम तो एक किताब लिखना हुआ। क्या आइडिया, आइडिया क्या है, काम क्या होगा, कैसे होगा, द कल्किस्ट मैनिफेस्टो। तो वो फर्स्ट ड्राफ्ट तो लिख चुके हैं, पचास पन्ना मैंने देखा भी है और भी पचास साठ सत्तर पन्ना वो लिख के रखे हुए हैं। और उस पर एक टीम हायर करनी है, कुछ अर्थशास्त्री उस पर अपना विचार रखेंगे, उसको पॉलिश करेंगे आइडिया को, तो लोगों को हायर करने के लिए पैसा चाहिए। तो ताकि हम दोनों फुल टाइम अगर ज़रूरत पड़ी तो आ, इस पर कर सके। तो मेरा एज अ सेनापति आ, मैं चाहूँगा कि फंडरेजिंग करके एक नॉन प्रॉफिट 501c organisation दर्ता करके उसके आधार पर मैं उनको ऑफर कर सकूँ कि देखिए अब फंडरेजिंग हो गया है, अब आप अपने बिजनेस को हैंड ओवर करिए और फुल टाइम इसमें आइए। और नॉन प्रॉफिट जो संगठन है वो सैलरी एक स्थापित कर सकती है। तो और उसके बाद नींव रखनी है कि संगठन जो बनेगी, पहला अगर हम लोग नेपाल में काम करेंगे या कहीं भी काम करेंगे तो, और फर्दर फंडरेजिंग के लिए तो गो फंड मी पर तीन कैंपेन चल रहा है, पाँच लाख डॉलर, पाँच लाख डॉलर, पाँच लाख डॉलर करके तीन ऑडियंस के लिए। एक है जो क्रिश्चियन बैकग्राउंड के, अमेरिकी बैकग्राउंड के लोग होंगे उनके लिए टारगेट किया गया है। एक है जो हिंदू इंडियन उस ग्रुप के लिए टारगेट किया गया है, और एक है नेपाली ग्रुप जो गर्व करते हैं कि भगवान बुद्ध नेपाल में पैदा हुए थे। तो यार अब गर्व करो, भगवान कल्कि भी नेपाल में पैदा हुए हैं।
तो गर्व करो, डोनेट करो। तो वो तीसरा वो ग्रुप है। तो फंड रेजिंग से काम होगा ताकि वो भगवान कल्कि फुल टाइम इस पर फोकस कर सके अपने जो, अपना जो बिजनेस है, मोबाइल फ़ोन स्टोर्स हैं उनके पेंसिल्वेनिया में, शायद अब कुछ टेक्सास में भी, तो एक मैनेजमेंट टीम को हैंड ओवर कर सकें और इस पर फुल टाइम कर सकें। तो और किताब पर काम करनी है, वो किताब पर काम हो सके, उसके बाद संगठन विस्तार करनी है उसके हो सके, और फर्दर फंड रेजिंग करने के लिए भी तो कुछ चाहिए। क्या है ये 10-15 लाख डॉलर का क्या है? इतना बड़ा प्रोजेक्ट है विश्व के इतिहास में। कल्कि राज्य की स्थापना, विश्वव्यापी कल्कि राज्य की स्थापना, इतना बड़ा प्रोजेक्ट, उसका विश्व विश्व इतिहास में, मानव इतिहास में उसका 10% साइज का भी प्रोजेक्ट मेरे को दिखाई नहीं दे रहा, इतना बड़ा प्रोजेक्ट है। तो 15 लाख डॉलर तो कुछ भी नहीं है। वेटिकन का बजट कितना होगा उस हिसाब से देखिए। वेटिकन की बात छोड़िए, वो तो कहते हैं दुनिया का सबसे बड़ा नॉन प्रॉफिट, सबसे साधन स्रोत वाला संगठन ही कैथोलिक चर्च। सिर्फ एक, किसी एक मेगा चर्च का ही बजट देखिए कितना है। तो ये 10-15 लाख डॉलर फंड रेजिंग, इस पर जो फंड रेजिंग होगी, जो पैसे खर्चे होंगे, वो तो एक 501c संगठन दर्ता होने के बाद तो हिसाब किताब तो पारदर्शी ही होता है। जो आईआरएस होती है उसको बुझाने पड़ते हैं कि इतना आय इतना व्यय, तो हिसाब किताब तो दुरुस्त होगा और हिसाब किताब रखने वाले लोग ही और होंगे, हम नहीं होंगे। न जय जी न मैं, वो हम लोग का वो स्पेशलिटी भी नहीं है, we are not very good at it. तो उसके लिए तो मतलब तो जो अकाउंटेंट होंगे वो करेंगे। ये कोई राम रहीम नहीं हो रहा है, ये घपलाबाजी नहीं हो रहा है, ये, ये अर्ली स्टेज है, फंड रेजिंग हो रहा है और काम वही स्पष्ट है कि आइडिया जो है वो किताब के रूप में आगे लानी है, उसके बाद संगठन विस्तार करनी है, उसके बाद पहला पायलट प्रोजेक्ट जो नेपाल में होगा उसके लिए काम करना है, और ग्लोबल कल्कि सेना जो संगठन चाहिए उस, तो ग्लोबल कल्कि सेना संगठन के लिए और फर्दर फंड रेजिंग के लिए अभी 15 लाख डॉलर का लक्ष्य है तीन अलग-अलग कैंपेन से। अगला लक्ष्य होगा 100 मिलियन का, जिस रफ्तार पर काम होना है उसके लिए तो ऐसा सोचना होगा। तो वो है फंड रेजिंग करने का मकसद वो है, इसलिए कर रहे हैं।